भारत में ज्यादातर विद्यार्थी सरकारी नौकरियों में शामिल होने का सपना देखते हैं। हालांकि कई लोग सोचते हैं कि सरकारी नौकरी पाने के लिए एक उच्च शिक्षा की जरूरत होती है। हम में से बहुत कम लोग जानते हैं कि आप मात्र बारहवीं पास करके सरकारी सेवाओं में जा सकते हैं। कई सारी सरकारी सेवाएं हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट में हो या फिर वो स्टेट गवर्नमेंट में ही क्यों ना हो, जैसे SSC में आप जा सकते हैं। SSC के अलावा आपके पास रेलवे में भी जाने के चांसेस होते हैं। इसके अलावा फायरमैन जैसी भर्ती को भी देख सकते हैं। तो आज ऐसी ही एक भर्ती के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं जिसका फॉर्म आप बारहवीं पास करके फिल कर सकते हैं। मेरा नाम शिवम द्विवेदी और आप देख रहे हैं SSC Wallah। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, जहां पर मैं बताने वाला हूं कि SSC CHSL क्या है, इसके अंदर कौन-कौन सी Post होती हैं, साथ ही साथ इनके लिए क्या योग्यता चाहिए, क्या सिलेबस है, Salary क्या मिलती है, पूरा का पूरा जो कंप्लीट Selection Process है वो क्या है और कब इसके फॉर्म आते हैं। तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है, तो इस वीडियो को लास्ट तक आप लोग जरूर देखेगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि जो SSC CHSL है, सबसे पहले ये है क्या। CHSL का फुल फॉर्म होता है कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल, यानी कि ये जो परीक्षा है वो ट्वेल्थ लेवल पर बेस्ड होती है। ट्वेल्थ आपने किसी भी स्ट्रीम से किया हो, आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। तो यहां पर CHSL जो है वो एक नेशनल एग्जामिनेशन है जो कि कंडक्ट कराया जाता है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि SSC के द्वारा। और किसके लिए? इसके द्वारा अलग-अलग Post जैसे एलडीसी यानी कि lower division clerk, data entry operator, junior secretary assistant आदि एग्जाम आदि, आदि जो सरकारी नौकरियां हैं अलग-अलग मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट में, चाहे वो स्टेट में हो चाहे सेंट्रल में हो, वहां पे भरने का काम करता है। लेकिन जो SSC CHSL का एग्जाम है इसके द्वारा आप सेंट्रल में अलग-अलग मिनिस्ट्रीज में जा सकते हैं। तो CHSL एक ऐसी परीक्षा है जिसको आप मात्र ट्वेल्थ पास करके इसकी परीक्षा में जो है वो सम्मिलित हो सकते हैं। क्या-क्या क्राइटेरिया है आगे बात करते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं कि किन-किन पदों पर CHSL के द्वारा जो भर्ती है वो कराई जाती है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो प्रत्येक ईयर इसका फॉर्म आता है, यानी हर साल आपको इसका फॉर्म देखने को मिलता है, जिसके द्वारा अलग-अलग सर्विसेज में इसके फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। मतलब लेकिन मेनली इसकी जो Post है वो तीन Post है। सबसे पहले Post आती है डेटा एंट्री ऑपरेटर, जिसको हम डीईओ के नाम से जानते हैं। दूसरी Post इसके अंदर होती है लोअर डिवीजन क्लर्क की, जिसको हम एलडीसी के नाम से पहचानते हैं। तीसरी जो Post होती है वो होती है जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट यानी कि जेएसए के लिए। तो ये तीन बेसिकली वैकेंसी जिनके आती है, कभी-कभी अपर डिवीजन क्लर्क की वैकेंसी भी आती है। पोस्टल असिस्टेंट की वैकेंसी पहले इसमें ऐड होती थी, लेकिन अब वो आपकी चली गई है कहाँ पे, SSC CGL में। तो ये तीन Post जो है वो अभी आपको यहाँ पे मिलती है, मतलब ये तीन पोजीशंस आपको मिलती है, तीन टाइप की वैकेंसीज आपको इसके अंदर देखने को मिलती है। इनके बारे में डिटेल से चर्चा करते हैं कि ये एलडीसी क्या है, डेटा एंट्री ऑपरेटर क्या है और जेएसए क्या है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं एलडीसी यानी कि लोअर डिवीजन क्लर्क की। क्या काम होता है लोअर डिवीजन क्लर्क का? एलडीसी की जो जिम्मेदारी है वो अलग-अलग तरीके की है, ठीक है। जो हमारे पास जो कार्यालय होते हैं, जो ऑफिसेस होते हैं, यानी जो मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट में जो ऑफिस है उनके अंदर कोई भी वर्क हो, चाहे वो डेटा से रिलेटेड हो, फाइल से रिलेटेड हो, डॉक्यूमेंट से रिलेटेड हो, ठीक है, उनकी एक प्रॉपर उनको व्यवस्थित रखना, उनको अरेंज करना, ये काम होता है लोअर डिवीजन क्लर्क का। अगर मैं बेसिकली यहाँ पे सारे काम को देखूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं clerical work and maintaining work flow, ये आपका सबसे पहला काम आता है। Typing letters and order, order type करना, लेटर्स टाइप करना, ये भी इसी का पार्ट है। डेटा की एंट्री करना इसी का पार्ट है। Salary स्लिप्स को बनाना, ये भी इसी का काम है, ठीक है। अलग अलग मतलब जब आप उस ऑफिस में पहुंचते हो तो उस ऑफिस की जो रिक्वायरमेंट होती है उसके अकॉर्डिंग आपको वर्क जो है वो अलॉट किया जाता है। किस मिनिस्ट्री में आप जा रहे हैं, किस डिपार्टमेंट में आप काम कर रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग आपका वर्क जो है वो डिफाइन होता है, उसकी जरूरत के अकॉर्डिंग वर्क डिफाइन होता है। तो कुछ वर्क हमने यहाँ पे लिखे हुए हैं। डेटा को प्रोड्यूस करना यानी नया डेटा बनाना और अपने सीनियर्स को उसको प्रोसीड करना, ये भी आपके पास काम है। या फिर सीनियर्स के द्वारा जो ऑर्डर मिला है उस डेटा को प्रिपेयर करना, ये भी इसी के अंदर आता है। जो एम्प्लॉइज होते हैं उसके सर्विस रिकॉर्ड को मेंटेन करना, सर्विस बुक्स को बनाना, साथ ही साथ जो पेंशन्स के डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनको प्रिपेयर करना। तो ये काम होता है लोअर डिवीजन क्लर्क का, यानी कि एलडीसी का। अब हम लोग बढ़ते हैं अपनी अगली Post के आगे जो है डेटा एंट्री ऑपरेटर की, यानी कि डीईओ। अगर मैं इसकी बात करूं कि इसका वर्क क्या होता है तो डीईओ का वर्क होता है entering data into a computer, यानी कि कंप्यूटर में डेटा को एंटर करना, डेटाबेस को प्रिपेयर करना, प्रिपेयरिंग डेटाबेस यानी कि डेटा को प्रिपेयर करना, working with Excel sheet and PowerPoint. आप जानते हैं ऑफिस 365 होता है जिसके अंदर आपको एक्सेल एक्सेल पे वर्क करना पड़ सकता है, पावर पॉइंट पे वर्क करना पड़ सकता है। इसलिए आपको पता है कि कंप्यूटर की जो बेसिक नॉलेज है अब वो हमारे पास यहाँ पर जो है एग्जाम में ऐड करी गई, यानी कि कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज होगी आपको, तभी आप एक्सेल पे काम कर पाएंगे, पावर पॉइंट पे काम कर पाएंगे। अकाउंट्स को मैनेज करना भी इसी का काम होता है और रिपोर्ट्स को तैयार करना भी इसी का काम होता है, ठीक है। ऐसे अगर मैं बात करूं अगली जो तीसरी हमारे Post का टाइप है जीएसए यानी कि जूनियर स्टैटिकल असिस्टेंट, इसकी अगर मैं बात करूं तो इसका जो जॉब प्रोफाइल होता है या जो वर्क होता है अब वो हमारे पास क्या होता है, तो मैंने कहा कि वेरीज करता है, पहले भी मैं बता चुका हूं, चाहे वो डेटा एंट्री ऑपरेटर का हो चाहे वो एलडीसी का हो, इन सभी का वर्क जो है वो वेरी करता है कि वो किस डिपार्टमेंट में है या किस मिनिस्ट्री में काम कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग, और साथ ही साथ उस पर्टिकुलर जगह की रिक्वायरमेंट क्या है। तो मैंने कॉमनली आपको बताया कि कौन कौन से वर्क यहाँ पे हो सकते हैं। तो जीएसए की बात करूं तो क्लरिकल वर्क्स, टाइपिंग लेटर्स इसका भी काम है, डेटा एंट्री ऑपरेटर का काम है, Salary स्लिप्स को बनाना है, पेंशन डॉक्यूमेंट्स को बनाना है और सर्विस बुक्स बनाना है, मतलब अप्रोक्सीमेटली वही काम है, ठीक है। जो जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट यानी कि जेएसए होता है, अगर मैं इसकी बात करूं तो इसका जो रोल है वो अप्रोक्सीमेटली सिमिलर होता है एलडीसी के, ठीक है। एलडीसी और जेएसए अप्रोक्सीमेटली इसका वर्क सिमिलर है, डेटा एंट्री ऑपरेटर का थोड़ा सा अलग है, वो भी बहुत मामूली सा, ठीक है। इसके अलावा मैंने कहा कि ऑफिस टास्क हो या सिस्टमेटिकली आपको डेटा को मेंटेन करना हो, फाइल्स को मेंटेन करना हो, डॉक्यूमेंट्स को मेंटेन करना हो, तो ये सारा काम हमें जीएसए को भी निभाना पड़ता है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि इनके लिए कैरियर ग्रोथ क्या है, यानी कि कोई भी अगर बच्चा जेएसए या एलडीसी से अपना कैरियर स्टार्ट कर रहे हैं या फिर एज अ डेटा एंट्री ऑपरेटर अगर वो अपना कैरियर स्टार्ट कर रहे हैं तो उसकी कैरियर ग्रोथ कहाँ होती है, मतलब वो कहाँ से स्टार्ट करके कहाँ तक जा सकता है। तो सबसे पहले मैं बात अगर यहाँ पे करूं लोअर डिवीजन क्लर्क की यानी कि एलडीसी की, तो जब एक बच्चा एलडीसी से अपने करियर को स्टार्ट करता है तो उसके बाद उसका प्रमोशन होता है अपर डिवीजन क्लर्क यानी कि यूडीसी के लिए, फिर वो डिवीजन क्लर्क बनता है, उसके बाद फिर वो सेक्शन ऑफिसर बन सकता है, ठीक है। तो यहां तक वो जा सकता है। ऐसे अगर मैं बात करूं डीईओ यानी कि डेटा एंट्री ऑपरेटर की, तो डेटा एंट्री ऑपरेटर से जब कोई बच्चा अपना करियर स्टार्ट करता है तो फिर वो ऑपरेटर ग्रेड बी में सबसे पहले प्रमोट होता है, उसके बाद फिर वो ग्रेड सी पे प्रमोट होता है, फिर वो ग्रेड एफ पर प्रमोट हो जाता है, ठीक है। तो ये उसके आ, इसको जो है वो एनालिस्ट भी बोलते हैं हम लोग। अगर एफ पे बात करें, डेटा एंट्री ऑपरेटर जिसका ग्रेड एफ होता है वो एनालिस्ट कहलाता है, डेटा एनालिस्ट। तो डेटा एनालिस्ट की Post तक वो जो है वो जा सकता है। तो ये आपकी कैरियर ग्रोथ है इसमें जो आपको देखने को मिलती है, कहां से स्टार्ट करके आप कहां तक जा सकते हैं। अब मैं बात करता हूं कि इस परीक्षा के फॉर्म को फिलअप करने के लिए आपके पास जो क्वालिफिकेशन है वो क्या होना चाहिए, ठीक है। ट्वेल्थ तो होना चाहिए, लेकिन ट्वेल्थ के अंदर और क्या होना चाहिए इसकी बात हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे जो बात है वो करेंगे किसकी, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे एलडीसी यानी लोअर डिवीजन क्लर्क, जेएसए यानी कि junior secretariat assistant, data entry operator और data entry operator grade A, इसकी मैं बात करने वाला हूं। तो देखिए इसके लिए आपको केवल ट्वेल्थ पास होना चाहिए, किसी भी बोर्ड से या किसी भी जगह से आप ट्वेल्थ पास या ट्वेल्थ के समकक्ष अगर आपकी कोई एजुकेशन है, जैसे आपने कोई डिप्लोमा लिया है पॉलिटेक्निक में या वगैरह वगैरह, तो आप जो है इस फॉर्म को भरने के हकदार हैं। लेकिन अगर आप डेटा एंट्री ऑपरेटर, एक controller and auditor general of India होता है जिसको कैग बोलते हैं, अगर वहां के लिए आप अप्लाई कर रहे हो मेरे भाई, तो फिर आपका जो ट्वेल्थ है वो साइंस स्ट्रीम के साथ पास होना चाहिए। मतलब डेटा एंट्री ऑपरेटर की Post अलग अलग डिपार्टमेंट में आती है, लेकिन अगर इस वाले डिपार्टमेंट के लिए और आप अप्लाई करना चाहते हो तो फिर कंपलसरी है कि आपने साइंस में मैथमेटिक्स के साथ ट्वेल्थ पास किया हो, तब भी आप इस वाली Post के लिए एलिजिबल होंगे। इसके अलावा बाकी सारी बोल बाकी सारी Post के लिए आपको केवल ट्वेल्थ पास होना चाहिए। किसी भी स्ट्रीम के साथ तो फर्क नहीं पड़ेगा, आर्ट्स से है, कॉमर्स से है, साइंस से है, साइंस में मैथ्स से है या बायो से है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस ट्वेल्थ पास है। कितनी परसेंटेज से है इससे भी कोई लेना देना नहीं है, ओनली पास इज नीडेड, ठीक है, बस पास है, दैट इज सफिशिएंट. इसके बाद मैं बात करता हूं कि अगर इस फॉर्म को फिलअप करना है तो आपकी आयु सीमा जो है वो क्या होना चाहिए। तो मेरे भाई अगर मैं बात करता हूं SSC CHSL के लिए, तो जो आयु सीमा की मिनिमम एज है, मतलब कम से कम ये और फॉर ऑल है, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये फॉर ऑल है, मतलब सभी लोगों को कम से कम 18 वर्ष की जो उम्र है वो पूरी करनी पड़ेगी। अगर आपकी उम्र 18 वर्ष हो गई है तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए क्या है, एलिजिबल है।
मैक्सिमम की बात करें तो 27 साल है, लेकिन ध्यान रखना ये अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए है और ईडब्ल्यूएस के लिए है, ठीक है। यानी कि जो अनरिजर्व्ड कैटेगरी में आते हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में आते हैं, उनके लिए जो मैक्सिमम एज है वो कितनी है, 27 साल है। अगर मैं बात करूं अगर अदर कैटेगरीज के लिए, जैसे अगर कोई कैंडिडेट ओबीसी से है तो वो इस फॉर्म को 30 साल की उम्र तक फिल कर सकता है। अगर कोई एससी एसटी से है तो वो 32 साल तक फॉर्म फिल कर सकता है। अगर मैं एक्स सर्विसमैन की बात करूं जिसकी 3 साल की सर्विस कंप्लीट हो चुकी, मतलब 3 साल, 3 years after deduction of the military service rendered from the actual age as on the closing date. मतलब अगर कोई मिलिट्री सर्विस से रिटायर्ड हुआ, उसको हम एक्स सर्विसमैन बोलते हैं, तो मान लीजिए वो 35 साल की उम्र में अगर रिटायर्ड हुआ है तो वो 38 साल के लिए एलिजिबल है। अगर वो 36 साल की उम्र में रिटायर्ड हुआ है वहां से, तो वो 36 प्लस 3 यानी कि 39 साल तक एलिजिबल है। मतलब जब वो रिटायर्ड हो रहा है उसके 3 साल बाद तक का उसको एज रिलैक्सेशन मिलेगा। लॉक किया जाए इस बात को। फिर मैं बात करता हूं पर्सन विद डिसेबिलिटी। अगर पर्सन विद डिसेबिलिटी की बात करूं मैं अनरिजर्व्ड कैटेगरी में, तो वो 37 साल तक इस फॉर्म को फिल कर सकता है। अगर मैं ओबीसी कैटेगरी की बात करूं pw कैंडिडेट में, तो वो 40 साल तक फिल कर सकता है। और अगर मैं बात करूं एससी एसटी कैंडिडेट की, तो वो 42 साल की उम्र तक इस फॉर्म को फिल कर सकता है। तो सबके लिए अलग अलग क्राइटेरिया है और कौन सी एज लिमिट में आप आ रहे हैं आप अपने अकॉर्डिंग इसको देख सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग बढ़ते हैं Selection Process की तरफ, यानी कि अगर हम इस फॉर्म को फिल कर पाते हैं तो इस पूरे की प्रक्रिया क्या है, उसमें लगभग कितना समय लगता है। तो सबसे पहले इसके एग्जाम के लिए आपको क्या करना पड़ता है, सबसे पहले प्री देना पड़ता है जिसको हम टीयर 1 के नाम से पहचानते हैं। फिर आपको टीयर 2 यानी कि मेंस का एग्जामिनेशन देना पड़ता है। फिर आपको स्किल टेस्ट देना पड़ता है। स्किल टेस्ट के बारे में मैंने एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, इसके बारे में डिटेल में चर्चा करूंगा। अभी मैं आपको बता देता हूं कि स्किल टेस्ट का मतलब एक तरीके से टाइपिंग टेस्ट है, ठीक है। स्किल टेस्ट एक तरीके का क्या होता है, टाइपिंग टेस्ट होता है, तो ये आपको देना होता है। उसके बाद रिजल्ट आता है, रिजल्ट में कट ऑफ आती है। कट ऑफ जो है वो केवल टीयर 2 के बिहाफ पर बनती है, ध्यान रखना, ठीक है। ये हमारे पास क्वालिफाइंग होता है, जो टीयर 1 है ये हमारे पास क्या होता है, क्वालिफाइंग होता है, और ये भी बस क्वालिफाइंग होता है, ठीक है। यानी कि जो स्किल टेस्ट होता है वो भी क्वालिफाइंग होता है। तो जो मेरिट बनती है वो टीयर 2 के बिहाफ पर ही बनती है। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद आपको ज्वाइनिंग लेटर जो है वो मिल जाएगा, यानी कि आपकी पोस्टिंग हो जाएगी। अब बात आती है कि सर टीयर 1 यानी कि जो प्री एग्जामिनेशन है उसके अंदर क्या क्या चीजें आती हैं। तो मैं बात करूं यहाँ पे तो देखिए आपसे रीजनिंग पूछी जाती है, आपसे जीके जीएस पूछी जाती है, आपसे मैथमेटिक्स पूछा जाता है और आपसे इंग्लिश पूछा जाता है। प्रत्येक से आपके पास 25-25 क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, यानी कुल 100 क्वेश्चन आते हैं। और प्रत्येक जो टोटल मार्क्स की अगर मैं बात करूं तो 50-50 होते हैं, यानी एक क्वेश्चन यहाँ पे कितने का होता है, 2 नंबर का होता है। 100 क्वेश्चन 200 नंबर के आते हैं, जिसके लिए आपको 60 मिनट यानी कि एक घंटे का समय मिलता है। तो ये एक घंटे में आपको 100 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं। और एक चीज यहाँ पे और है, नेगेटिव मार्किंग होती है कितने की, 0.50 की, यानी कि अगर आप यहाँ पे गलतियां करते हो तो गलती की यहाँ पे कोई भी गुंजाइश नहीं होती है। अगर आप कोई भी क्वेश्चन गलत करोगे तो आपका पॉइंट फाइव जीरो मार्क्स जो है वो यहाँ पे कट कर लिया जाएगा, यानी कि काट लिया जाएगा। तो यह है आपका प्री का सिलेबस। और मैंने पहले बताया कि प्री ओनली जो है वो क्या होता है, क्वालिफाइंग होता है। क्वालिफाइंग का मतलब एक मिनिमम कट ऑफ होगी, ठीक है, और उस मिनिमम कट ऑफ को आपको जो है वो क्या करना होगा, पार करना होगा। वो मिनिमम कट ऑफ हर बार अलग अलग होती है, जो कि SSC के द्वारा डिसाइड करी जाती है। अगर मैं बात करूं यहां पे मेंस एग्जामिनेशन की, तो मेंस एग्जामिनेशन में देखें आपके पास क्या क्या आता है। मेंस एग्जामिनेशन में एक आपका मैथमेटिक्स आता है, दूसरा आपके पास रीजनिंग आता है, तीसरा आपके पास इंग्लिश आता है, चौथा आपके पास जीके जीएस आती है और पांचवा कंप्यूटर आता है। यानी कि मेंस में एक सब्जेक्ट और ऐड हो जाता है, दैट इज कंप्यूटर. अगर मैं बात करूं कि यहां पे क्वेश्चन कितने होंगे, तो मैथ्स से थर्टी क्वेश्चन होंगे नब्बे नंबर के, यानी कि एक क्वेश्चन होगा तीन नंबर का। ऐसे ही रीजनिंग से भी तीस क्वेश्चन होंगे नब्बे नंबर के। इंग्लिश से यहाँ पे चालीस क्वेश्चन आते हैं और एक क्वेश्चन तीन नंबर का होता है, यानी टोटल एक सौ बीस नंबर की अंग्रेजी आती है। अगर मैं जीके जीएस की बात करूं तो यहाँ पे बीस क्वेश्चन होंगे जो कि साठ नंबर के होंगे, और कंप्यूटर से पंद्रह क्वेश्चन आते हैं जो कि कितने नंबर के होते हैं, पैंतालीस। तो कंप्यूटर भी मात्र क्वालिफाइंग होता है। मैथ्स और रीजनिंग के लिए आपको एक घंटे का समय मिलता है, इंग्लिश और जीके जीएस के लिए आपको एक घंटे का समय मिलता है, और कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट के लिए आपको पंद्रह मिनट का समय मिलता है। तो आप देखो यहां से लेकर यहां तक ये ये पूरा कहलाता है हमारा क्या, सेशन वन। इसको बोलते हैं सेशन वन। तो सेशन वन में आपके पास ये पूरा, ये जो सारे सब्जेक्ट हैं ये आपके पास आते हैं, और पूरे सेशन वन का जो होता है दो घंटे पंद्रह मिनट। तो दो घंटे पंद्रह मिनट आप ये एग्जाम देते हैं। उसके बाद फिर आपका आता है क्या, उसके बाद आता है आपके पास ये वाला, और ये किसमें स्टार्ट होता है, सेशन टू में। मतलब सेकंड सेशन में आपको क्या देना होता है, टाइपिंग टेस्ट देना होता है, स्किल टेस्ट या फिर टाइपिंग टेस्ट, ठीक है। और ये टास्क होता है आपके पास जिसके लिए आपको मिलते हैं पंद्रह मिनट का समय, और इसके लिए मैंने डिटेल से अलग वीडियो बनाया हुआ है, ठीक है। तो उस वीडियो को आप लोग देख सकते हैं कि स्किल टेस्ट जो है वो क्या होता है। क्लियर। यहां पर ध्यान रखिएगा कि यहां पे एक क्वेश्चन तीन नंबर का है, एक मार्क्स की नेगेटिव मार्किंग यहां पे होती है, यानी कि अगर आप यहां पर कोई क्वेश्चन गलत करके आते हैं तो आपका एक नंबर जो आपने कमाया हुआ है पिछले क्वेश्चन से, वो एक एक्स्ट्रा नंबर आपका यहां पे कट जाता है, ठीक है। तो नेगेटिव मार्किंग यहां पे कितने की, वन मार्क की। अब बात आती है Salary. ये देखिए सबसे वो जरूरी पार्ट होता है जिसके बारे में हमें जानना जरूरी होता है, क्योंकि अगर हम किसी काम को करना चाहते हैं तो फिर हमें यही देखना होता है कि भाई जो काम हम कर रहे हैं उसमें हमें पैसा कितना मिलेगा, क्योंकि अल्टीमेटली गोल हमारा क्या होता है किसी भी जॉब में, वो होता है पैसा। पैसे इसलिए क्योंकि मुझे अपने परिवार की, अपनी और अपने आने वाले समय की जरूरतों को पूरा करना है, तो Salary एक अच्छी खासी Salary आपको यहाँ पे मिलती है। तो देखिए Salary जो है वो इस बात पर डिपेंड करती है कि आपका किस सिटी में पोस्टिंग हुआ है, ठीक है। अगर मेरे भाई मैं यहाँ पे बात करूं एलडीसी की और जेएसए की, तो इसकी जो ग्रॉस Salary होती है वो लगभग में एक्स सिटी के लिए इकतीस हजार छह सौ उनसठ रुपए, बाई सिटी के लिए इतनी और जेड सिटी के लिए इतनी, यानी कि थ्री टायर में सिटीज को डिवाइड किया जाता है। आप ऐसे समझ लीजिए कि अगर बहुत बड़ी सिटी होगी तो इतनी मिलेगी, अगर ठीक ठाक सिटी होगी तो इतनी मिलेगी और छोटी सिटी होगी तो आपको इतनी Salary मिलेगी। वहीं अगर मैं बात करूं डेटा एंट्री ऑपरेटर की, तो इसकी जो Salary होती है वो आपको इतनी, इतनी और इतनी देखने को मिलती है। यानी कि एक्स सिटी में उनतालीस हजार पांच सौ पचपन ग्रॉस Salary है, ये ध्यान रखिएगा। बाई सिटी में पैंतीस हजार सात सौ पंद्रह और जेड सिटी की अगर मैं बात करूं तो तैंतीस हजार छह सौ पचहत्तर रुपए ये आपकी स्टार्टिंग Salary होती है। मतलब जब आप as a data entry operator या फिर एज अ एलडीसी या फिर एज अ जेएसए आप जब अपना कैरियर स्टार्ट करते हैं तो आपको इतनी Salary इसके अंदर जो है वो देखने को मिलती है। अब Salary भी हो गई, अब बात आती है कि भैया परीक्षा का जो फॉर्म है वो हमारे पास कब आता है, यानी कि इसके लिए हम कब से तैयारी कर सकते हैं और कब हम इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले मेरे भाई अगर मैं बात करूं पिछले कुछ ईयर्स की, जैसे 2020 की बात करूं तो 2020 में इसका जो फॉर्म है वो नवंबर में देखने को मिला था। 2021 में कोरोना की वजह से इसका कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन 2022 का जो नोटिफिकेशन है वो फरवरी में आया था। 2023 का जो नोटिफिकेशन है वो मई में देखने को मिला। अगर मैं आपसे बात करूं 2024 के लिए तो जो एक्सपेक्टेड है वो एक बार फिर से जो है वो अप्रैल और मई के आसपास ही है, ठीक है। यानी कि इसका नोटिफिकेशन आपको अप्रैल और मई 2024 के आसपास देखने को मिल सकता है। अगर आप देखें अभी से तो आपके पास 4 से 5 महीने का समय है और इसके एग्जाम भी 2 से 3 महीने बाद होते हैं, यानी कि 7 से 8 महीने का समय अभी आपके पास बचता है। जो भी बच्चे अभी इसकी तैयारी करना चाहते हैं, जो भी इसके बारे में सोचते हैं, अभी से आप तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बहुत बेहतरीन बना सकते हैं। और 7 से 8 महीने की तैयारी सफिशिएंट होती है किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए, अगर आप वनडे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो। ऐसे ही तमाम इंफॉर्मेशन के लिए आपको हमारे साथ जुड़े रहना है। अगर कोई और एक्स्ट्रा क्वेरी हो या फिर आप हमसे कभी बात करना चाहते हो या जितनी भी SSC की लेटेस्ट अपडेट है उनके साथ जुड़ना चाहते हो तो आप हमारे साथ इस टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं। इस कोड को स्कैन करना है, गूगल लेंस से इस कोड को स्कैन करेगा और इस टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ जाएगा। या फिर आप नेम से सर्च करके भी जुड़ सकते हैं, तो आपको सर्च करना होगा maths by Shivam sir, maths by Shivam sir, और इसके बाद आपको डैश लगा के लिखना है SSC Wallah, ठीक है। क्या लिखना है मेरे भाई? SSC Wallah. तो आप इस चैनल के साथ हमारे साथ जो है वो क्या कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं और यहां पर तमाम इंफॉर्मेशन आपको लगातार मिलती रहती है। ऐसे ही वीडियोज के लिए जुड़े रहिएगा SSC Wallah के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में अगली इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और मेहनत के साथ पढ़ते रहिए। जय हिंद, love you all, take care.